नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के हजारों युवाओं का भविष्य अधर में खत्म हो रही उम्र। Jharkhand के अभ्यर्थी अपने भविष्य को लेकर असमंजस में है। नियुक्तियां नहीं होने से हजारों युवाओं की उम्र सीमा समाप्त हो गई है, जबकि हजारों की उम्र खत्म होने वाली है। फिलहाल नियुक्ति के लिए युवाओं को इंतजार करना पड़ रहा है। ऐसा नियमावली बनाने में विलंब के कारण हो रहा है। बता दें, नियुक्तियों में होने वाले विलंब व प्रतियोगिता परीक्षा प्रक्रिया रद्द करने को देखते हुए अभ्यर्थियों में उम्र सीमा को लेकर संशय की स्थिति बनी हुई है। नियुक्ति में विलंब तथा बार बार प्रक्रिया रद्द करने के कारण हजारों युवाओं की उम्र सीमा पहले ही समाप्त हो गई है। अब बारह परीक्षाओं को रद्द किया गया है। इसमें भी हजारों वैसे अभ्यर्थी शामिल थे जिनका यह अंतिम अवसर था। तृतीय वर्ग स्तरीय पदों पर नियुक्ति के लिए जेएसएससी परीक्षा आयोजित करता है तथा अभ्यर्थियों का चयन कर नियुक्ति की अनुशंसा राज्य सरकार से करता है। लेकिन वर्ष 2021 की जेएसएससी स्नातक स्तर परीक्षा संचालन नियमावली हाई कोर्ट से रद्द होने के बाद से अब तक नई नियमावली नहीं बनाई जा सकी। बिना नियमावली के जेएसएससी परीक्षा का संचालन कैसे करेगा? बता दें, जेएसएससी ने चल रही बारह प्रतियोगिता परीक्षाओं की प्रक्रिया रद्द कर दी है। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदल गया है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान तेजी से बढ़ने लगा है। एक ओर सागर में पश्चिमी विक्षोभ का क्षेत्र बना है तो दूसरी ओर पंजाब और उससे सटे पाकिस्तान में साइक्लोनिक सर्कुलेशन भी है, जिसने मौसम का मिजाज बिगाड़ दिया है। Jharkhand पर भी मौसम में आए इस बदलाव का असर देखा जा रहा है। राजधानी Ranchi का तापमान 30 डिग्री को पार कर गया है, जबकि न्यूनतम 16 डिग्री सेंटीग्रेड करीब पहुंच गया है। बता दें, आने वाले दिनों में तापमान दो से तीन डिग्री बढ़ने का अनुमान है। हालांकि तापमान में कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं देखा जाएगा। Jharkhand में होली से पहले बर्ड फ्लू की आहट को लेकर अलर्ट जारी, एक हज़ार से ज़्यादा मुर्गों की मौत। होली से ठीक पहले Jharkhand में बर्ड फ्लू की आहट को लेकर स्वास्थ्य महकमे ने अलर्ट जारी कर दिया है। राज्य के बोकारो जिले में एक हफ्ते के अंदर एक हज़ार से अधिक मुर्गियों की मौत हो गई। रविवार को यहां राजकीय कुक्कुट सेंटर में कड़कनाथ नस्ल के 350 से ज़्यादा मुर्गों की मौत के बाद हड़कंप मच गया है। बता दें, अब इनके सैंपल को कोलकाता और भोपाल भेजे गए हैं। हालांकि वहां से जांच की रिपोर्ट आने के बाद ही साफ हो पाएगा कि मुर्गों की मौत किस वजह से हुई है। बर्ड फ्लू की आशंका को लेकर राज्य के सबसे बड़े मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल रिम्स को भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। अस्पताल में आइसोलेशन डिपार्टमेंट को इमरजेंसी के लिए तैयार रखा गया है। अगर किसी भी व्यक्ति में बर्ड फ्लू के लक्षण सामने आते हैं तो आइसोलेशन वार्ड में मरीजों को रखकर इलाज किया जाएगा।
दिल्ली से देवघर आ रही इंडिगो की फ्लाइट में बम की अफवाह। बम की अफवाह के बाद इंडिगो के विमान की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई है। बता दें, दिल्ली से देवघर आने वाली फ्लाइट में सोमवार को अफवाह के बाद लखनऊ में उसकी इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। करीब दो घंटे तक जांच की प्रक्रिया चली। बम होने की सूचना अफवाह निकलने के बाद सुरक्षा एजेंसियों द्वारा एनओसी दी गई। वह इंडिगो की फ्लाइट लखनऊ एयरपोर्ट से दो बजकर बीस मिनट टेक ऑफ किया। सवार चार बजे देवघर एयरपोर्ट लैंड कराई गई। फ्लाइट में देवघर आने वाले 180 यात्री सवार थे। बता दें, सोमवार को दिल्ली से देवघर आ रही इंडिगो की फ्लाइट छः ई छः एक नौ एक में बम की सूचना होने पर लखनऊ एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी। Ranchi में पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों पर लाठीचार्ज। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों पर पुलिस ने सोमवार को लाठीचार्ज कर दिया है। इसमें कई प्रदर्शनकारी घायल हो गए हैं। इन्हें रिम्स में भर्ती कराया गया। बताया जा रहा है कि ये मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने जा रहे थे। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को घेराव करने से पहले ही रोक दिया। इसके बाद उन्हें नियंत्रित करने के लिए पुलिसकर्मियों ने इस पर लाठीचार्ज किया। इसमें कई घायल हो गए हैं। इसके बाद इन्हें रिम्स में भर्ती कराया गया। ये प्रोत्साहन राशि की जगह सम्मानजनक वेतन एवं पंचायत सचिवालय सहायक पद का दर्जा देने की मांग कर रहे थे। बता दें, राज्य भर से प्रदर्शनकारी पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ के बैनर तले Ranchi पहुंचे थे। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ की बैठक पिछले दिनों Ranchi में प्रदेश सचिव चंद्रदीप कुमार की अध्यक्षता में की गई थी। Jharkhand हाई कोर्ट के चौदहवें चीफ जस्टिस बने संजय कुमार मिश्र। Jharkhand हाई कोर्ट के चौदहवें चीफ जस्टिस के रूप में संजय कुमार मिश्र ने सोमवार को शपथ ली। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उन्हें राजभवन के बिरसा मंडप में शपथ दिलाई। इस समारोह में cm Hemant सोरेन भी उपस्थित थे। शपथ ग्रहण करने के बाद चीफ जस्टिस ने कहा है कि गरीब तबके के लोगों और पिछड़ों को न्याय दिलाना मेरी प्राथमिकता में रहेगी। बता दें, चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र ने पुराने केस को ज़्यादा महत्व देने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि गरीब तबके के लोगों और पिछड़ों को न्याय दिलाना मेरी प्राथमिकता में रहेगी और हर मामले पर त्वरित कार्रवाई की जाएगी। वहीं चीफ जस्टिस ने पत्रकारों से बातचीत के अंत में जय मातृभूमि जय Jharkhand कहा है। गढ़वा के रमकंडा में ईंट भट्ठा व्यवसायी की पत्थर से कूचकर हत्या। गढ़वा जिले के रमकंडा में ईंट भट्ठा व्यवसायी की पत्थर से कूचकर हत्या कर दी गई है। इस घटना के बाद से पटसर गांव में तनाव का माहौल है। बताया जा रहा है कि आपसी रंजिश में ईंट भट्ठा व्यवसायी शिव पूजन यादव 50 वर्षीय की हत्या कर दी गई। सोमवार को कागजी कार्रवाई कर रही पुलिस के सामने लोगों ने आक्रोश जताया है। लोगों को तितर बितर करने के लिए पुलिस को फायरिंग भी करनी पड़ी है। बताया जा रहा है कि रविवार देर शाम आपसी रंजिश में रमकंडा थाना क्षेत्र के पटसर गांव के भोटमहुआ टोला के ईंट भट्टा व्यवसायी शिवपूजन यादव की परहिया टोली में पत्थर से कूचकर हत्या कर दी गई।
हाई कोर्ट से स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को बड़ी राहत। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य के मध्य विद्यालय में नियुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को दोबारा नियुक्ति करने की एकल पीठ के आदेश के खिलाफ दाखिल अपील पर सुनवाई हुई। अदालत ने मामले में सभी पक्षों को सुनने के बाद अपील को खारिज कर दिया। बता दें, अदालत ने एकल पीठ के आदेश को सही ठहराया है। हालांकि सरकार ने एकल पीठ के आदेश पर पूर्व में ही सभी को दोबारा नियुक्ति कर दिया था, लेकिन इसमें शर्त लगाई गई थी कि उक्त नियुक्ति अपील के आदेश से प्रभावी होगी। हटाए गए शिक्षकों को फिर से बहाल करने का निर्देश के खिलाफ राज्य सरकार ने हाई कोर्ट में अपील दाखिल की थी। 2015 में हुए शिक्षक बहाली में कॉमर्स ग्रेजुएट की राजकीय मध्य विद्यालय में नियुक्ति हुई थी। मुख्यमंत्री से मिलने के लिए सीएम आवास जा रहे पंचायत सचिवों पर लाठीचार्ज। पंचायत सचिवालय कर्मियों के द्वारा नियमित वेतन और स्थायीकरण की मांग को लेकर मोराबादी मैदान में एकत्रित कर्मियों पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया है। इस क्रम में लगभग तीन दर्जन लोग घायल हुए हैं। बता दें, पंचायत सचिवालय सहायक संघ के चंद्रदीप ने बताया है कि लगभग तीन दर्जन पंचायत कर्मी घायल हुए हैं, जिन्हें विभिन्न अस्पतालों में भर्ती कराया गया। जानकारी के मुताबिक पंचायत संघ के सदस्यों को राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन का पहले से कार्यक्रम था। इसी क्रम में सैकड़ों की संख्या में लोग जुटे हुए थे। संघ के अनुसार उनकी संख्या 2000 के करीब थी। 21 फरवरी से कर सकते हैं पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन। पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़ा वर्ग को मिलने वाली छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की तिथि की घोषणा कर दी गई है। शैक्षणिक संस्थाओं द्वारा ई कल्याण पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के लिए 21 फरवरी से 6 मार्च तक की तिथि निर्धारित की गई है। शैक्षणिक छात्रों के आवेदन के लिए 10 मार्च से 17 मार्च तक की तिथि तय कर दी गई है। आईएनओ की ओर से सत्यापन की तिथि 10 मार्च से 18 मार्च रखी गई है। इन तिथियों के अंतर्गत ही आवेदकों को अपना आवेदन करना होगा। राज्य के पॉलिटेक्निक संस्थानों में शुरू होंगे आधा दर्जन से अधिक नए ट्रेड। राज्य के सरकारी पॉलिटेक्निक संस्थानों में आधा दर्जन से अधिक नए ट्रेड में पढ़ाई शुरू होगी। इनमें dress designing and garment manufacturing, mining engineering, cyber security जैसे ट्रेड शामिल हैं। नए ट्रेड शैक्षणिक सत्र 2023-24 से शुरू होंगे। बता दें, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने इसे लेकर संस्थानों को आवश्यक आधारभूत संरचनाएं दुरुस्त करने तथा अन्य आवश्यक प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए हैं। राजकीय पॉलिटेक्निक साहिबगंज में ड्रेस डिजाइनिंग और गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग ट्रेड में पढ़ाई शुरू होगी। सभी वित्त रहित इंटर महाविद्यालयों का नाम बदलकर प्लस टू करने का आदेश। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में स्कूली शिक्षा व्यवस्था के तहत इंटरमीडिएट महाविद्यालयों की जगह प्लस टू की व्यवस्था पर जोर दिया गया है। इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने मान्यता प्राप्त इंटर कॉलेजों का नाम बदलकर प्लस टू विद्यालय करने का आदेश दिया है। विभाग ने इसे लेकर सभी मान्यता प्राप्त इंटर महाविद्यालयों के प्राचार्यों को पत्र भेजकर यह कार्रवाई करने तथा इससे संबंधित कागजात उपलब्ध कराने को कहा।
इसके तहत सभी कॉलेजों के नाम में इंटर महाविद्यालय शब्द हटाकर प्लस टू विद्यालय किए जाएंगे। कोडरमा के जंगलों में ब्लू स्टोन के अवैध कारोबार के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। कोडरमा जिला मुख्यालय से करीब पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित इंदरवा झरीटाण के जंगली क्षेत्र में सोमवार को वन विभाग ने ब्लू स्टोन के अवैध खनन के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। वन्य प्राणी आश्रयणी हजारीबाग के डीएफओ अवनीश चौधरी के नेतृत्व में करीब 300 की संख्या में सशस्त्र पुलिस के जवानों ने करीब 12 बजे दिन को यहां धावा बोला। पुलिस प्रशासन ने यहां पहुंचने पर पाया कि छोटी बड़ी करीब 200 ब्लू स्टोन की अवैध खदानें यहां संचालित हैं। पुलिस के पहुंचते ही सूचना मिलते ही पुलिस के पहुंचने के पहले ही अवैध खनन में लिप्त लोग यहां से फरार हो गए। फंड नहीं होने से असाध्य रोग मद में नहीं मिल पा रही मदद। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी उपचार योजना के तहत धनबाद में लगभग 100 से ज़्यादा लाभुक सहायता राशि के इंतजार में है। फंड नहीं मिलने की वजह से इन लाभुकों के इंतजार करने वाले अस्पताल को भुगतान नहीं हो पा रहा। ऐसे में लाभुकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लाभुकों ने इसकी शिकायत जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों से की है। दूसरी ओर अधिकारियों का कहना है कि फंड आते ही संबंधित अस्पताल को पैसा भेज दिया जाएगा। इधर civil surgeon doctor Alok Vishwakarma ने बताया है कि फंड की कमी की वजह से थोड़ी परेशानी है, लेकिन इलाज बाधित नहीं होने दिया जा रहा। लोहरदगा में हाथी ने पटक कर तीन की ली जान। Jharkhand में लोहरदगा जिले के भंडरा थाना क्षेत्र के लड़ाई टंगरा में सोमवार की अहले सुबह जंगली हाथी ने तीन लोगों को पटक पटक कर मौत के घाट उतार दिया। जंगली हाथी द्वारा तीनों लोगों को मारे जाने के बाद ग्रामीणों के बीच डर का माहौल है। बता दें, जंगली हाथी द्वारा मारे गए लोगों की पहचान भंडरा पंचायत के लड़ाई टंगरा निवासी स्वर्गीय बक्सू महतो के पुत्र लाल महतो, जीतराम उरांव की पत्नी झालो उरांव व राजेश लोहरा की पत्नी शकुंतला कुमारी बीस वर्षीय के रूप में हुई है। इंटरनेट सेवा बंद होने से रिम्स में नहीं कटी पर्ची। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में समस्याओं का अंबार है। यहाँ किसी न किसी वजह से आए दिन मरीजों को परेशानी होती रहती है। बता दें, सोमवार को भी इंटरनेट सेवा बाधित होने की वजह से परेशान रहे। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल में मरीजों की समस्या बढ़ती जा रही है। सबसे ज़्यादा समस्या उस वक्त हो जाती है जब रिम्स में इंटरनेट सेवा पूरी तरह से बाधित हो जाती है और मरीजों का निबंधन होना बंद हो जाता है। कुछ ऐसे स्थिति सोमवार को रिम्स में देखने को मिली। सुबह नौ बजे से ही रिम्स में इंटरनेट सेवा बंद हो गई, जिस वजह से एडमिशन कराने वाले मरीजों को पर्ची काटने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ा।
प्रशिक्षु खिलाड़ी अंजलि उरांव की मौत की गुत्थी सुलझा रही पुलिस। Ranchi में प्रशिक्षु खिलाड़ी अंजलि उरांव की मौत मामले को सुलझाने में पुलिस जुट गई है। रविवार को अंजलि की Jharkhand state sport promotion society यानी जेएसएसपीएस की प्रशिक्षु एथलीट अंजलि उरांव की मौत की गुत्थी सुलझाने में Ranchi पुलिस जुट गई है। Ranchi एसएसपी किशोर कौशल के अनुसार अंजलि उरांव की हुई मौत की जांच शुरू कर दी गई है। बता दें, Jharkhand state sport promotion society JSSPS की प्रशिक्षु एथलीट अंजलि उरांव की मौत की गुत्थी सुलझाने में Ranchi पुलिस जुट गई है। Ranchi एसएसपी किशोर कौशल के अनुसार अंजलि उरांव की हुई मौत की जांच शुरू कर दी गई। उन्होंने कहा है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी नहीं मिली है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिलने के बाद और भी चीज़ें स्पष्ट हो जाएगी, लेकिन जिस तरह से लोगों ने आरोप लगाया है कि इलाज होने में देरी हुई, उन तथ्यों पर भी पुलिस नज़र रख रही है। Jharkhand सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी तेईस को करेंगे सचिवालय घेराव। Jharkhand सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों द्वारा बीते 30 जनवरी से ऑनलाइन एंट्री का काम राज्य भर में ठप है। सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी का कहना है कि वे कई बार प्रशासन से वार्ता की पहल कर चुके हैं, लेकिन किसी भी प्रकार की सकारात्मक रुख देखने को नहीं मिली। ऐसे में अब आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर ली गई है। तीन चरण में घेराव की योजना बनाई जा चुकी है। Jharkhand के सभी सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी गुरुवार को सचिवालय का घेराव करेंगे, जिसके बाद शुक्रवार को स्वास्थ्य मंत्री आवास का घेराव और शनिवार को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेंगे। राष्ट्रीय जूनियर हॉकी चैंपियनशिप की तैयारी जोरों पर। ईस्ट जोन राष्ट्रीय जूनियर महिला एवं पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2023 के आयोजन की तैयारियों के लिए हॉकी इंडिया के महासचिव भोलानाथ सिंह खूंटी पहुंचे। आगामी 19 मार्च से खूंटी में हॉकी इंडिया के तत्वाधान में ईस्ट जोन राष्ट्रीय जूनियर महिला एवं पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया जाना है, जिसकी तैयारियों के लिए सोमवार को हॉकी इंडिया के महासचिव सह हॉकी Jharkhand के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह, हॉकी Jharkhand के महासचिव विजय शंकर सिंह एवं अन्य पदाधिकारी के साथ खूंटी पहुंचे। Jharkhand के सात अमृत शहरों में 24 घंटे जलापूर्ति का प्लान। Jharkhand के सात अमृत शहरों में 24 घंटे जलापूर्ति के लिए एक्शन प्लान तैयार कर लिया गया है। बुधवार को महाराष्ट्र के नागपुर में आयोजित रीजनल कॉन्फ्रेंस में Jharkhand का मास्टर प्लान रखा जाएगा। बता दें, नगर विकास विभाग की ओर से गठित टास्क फोर्स ने अमृत शहरों की वर्तमान जलापूर्ति व्यवस्था का अध्ययन करने के बाद एक्शन प्लान तैयार किया है। मंगलवार को टास्क फोर्स के सदस्य नागपुर के लिए रवाना होंगे। जुड़को के technical project director Gopal ji के नेतृत्व में बना दस सदस्यीय टास्क फोर्स ने Jharkhand के अमृत सिटी Ranchi, गिरिडीह, धनबाद, हजारीबाग, चास, देवघर और आदित्यपुर के लिए एक्शन प्लान तैयार किया है। धन्यवाद।